नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में। आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही जरूरी चर्चा करने वाले हैं। This discussion is going to be about Indian foreign policy. देखिए, हम लोग किसी इंडिविजुअल कंट्री के बारे में बात नहीं करने वाले हैं, हम लोग बात करने वाले हैं किस तरह से Indian foreign policy evolve हुई है। तो इस डिस्कशन का एजेंडा क्या रहेगा, 1947 से लेकर 2021 तक हम लोग ये देखेंगे कि India foreign policy किस डायरेक्शन में इवॉल्व हुई है, क्या डेवलपमेंट रही है। मैं आपको समझाऊंगा केवल तीन बेसिक टर्म्स के साथ India foreign policy की, उससे आपको यह समझ में आएगा कि हमारी India foreign policy का एवोल्यूशन कैसे हुआ है, क्या बदलाव हुए हमारी फॉरेन पॉलिसी में। अब ये एजेंडा सुन के आपके दिमाग में सवाल जरूर आएगा कि सर मैं इस डिस्कशन का इस्तेमाल कैसे करूंगा। First thing, it's basic general knowledge which is needed कि India foreign policy किस डायरेक्शन में इवॉल्व हुई है। लेकिन exam पर्सपेक्टिव से जैसे ही आप समझोगे इन तीन टर्म्स को, बेसिक टर्म्स को, उससे आप कनेक्ट करोगे इंडिविजुअल कंट्रीज के साथ। यानी कि अगर इंडिया यूएस की बात करें आपको वहां पे भी यही थीम दिखेगा, इंडिया रशिया की बात करें वहां पे भी आपको यही थीम दिखेगा, इंडिया चाइना की बात करें you will see the same theme. Means आपको इंडिविजुअल कंट्री की रिलेशन समझने के लिए ये जो एक मैक्रो पर्सपेक्टिव मिलेगा ये काफी मदद करेगा। In fact from personality test also, interview also, it is very very useful discussion. तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन और जानते हैं कि India foreign policy कैसे इवॉल्व हुई है, what has been the evolution. आपको केवल तीन बेसिक टर्म्स याद रखने हैं। How Indian foreign policy has evolved from 1947 to 2021। Nehruvian idealism से लेकर हम लोग बदल चुके हैं स्ट्रेटेजिक रियलिज्म में, स्ट्रेटेजिक रियलिज्म से बदलकर अभी in recent times we are following economic pragmatism. बस इन तीन बेसिक टर्म्स को समझिए, इस तरह से हमारी फॉरेन पॉलिसी इवॉल्व हुई है। चलिए सबसे पहली बात करते हैं नेहरूवियन आइडियलिज्म की। मैं आपको धीरे-धीरे समझाऊंगा स्टेप बाय स्टेप और कुछ उदाहरण देके कन्विंस करने की कोशिश करूंगा this is how our foreign policy has evolved. देखिए, पहला फेज था नेहरूवियन आइडियलिज्म का, यानी कि जब हमारे प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, तब काफी आइडियलिस्टिक फॉरेन पॉलिसी थी इंडिया की। अब ये आइडियलिज्म होता क्या है, इसका जो रूट वर्ड है वो है आइडियल। अब आइडियल क्या होता है, यानी कि परफेक्ट चीज। In terms of international relations जब आइडियलिज्म की बात करते हैं, यहां पे हम लोग बात करते हैं एथिक्स की, मॉरल्स की। यहां पे हम लोग सपोर्ट नहीं करते हैं वॉर को, वायलेंस को सपोर्ट नहीं करते हैं। We believe in international law, we believe in basically good in every country, यानी कि हम लोग अच्छाई ढूंढते हैं हर देश में। हमको लगता है कि सारे देश रैशनल प्लेयर्स है, अगर कोई विवाद भी है, कॉन्फ्लिक्ट भी है, तो बैठ के रिजॉल्व किया जा सकता है। तो कुछ इस तरह की पॉलिसी फॉलो किया करते थे हम लोग नेहरूवियन आइडियलिज्म। देखिए, अगर आप पूछे सर कब से कब तक नेहरूवियन आइडियलिज्म थी, ऑल्दो To pinpoint a specific year is not possible, but in general अगर मैं कहूं नेहरूवियन आइडियलिज्म की बातें तो 1947 से लेकर वी कैन टॉक अबाउट 1959, क्योंकि 1959 में when Nehru was alive he did change his foreign policy a little and he started realism 1959 के बाद। इसके ऊपर बात करेंगे क्यों एग्जैक्टली। चलिए मैं आपको कुछ उदाहरण बताता हूं कि नेहरूवियन आइडियलिज्म में हम लोग क्या फॉलो करते हैं। देखिए अगर मैं बात करूं 1947 की, 1947 में जब कश्मीर का मुद्दा हुआ, इसी आइडियलिस्टिक नोशन के साथ जवाहरलाल नेहरू कश्मीर मुद्दे को ले गए यूनाइटेड नेशंस के पास, यानी कि संयुक्त राष्ट्र के पास। उनको लगा था कि रैशनल एक्टर्स है, रैशनल प्लेयर्स है, वो रिजॉल्व करेंगे, लेकिन उन्हें बड़ी जल्दी पता चला कि no, international politics is much more complex. इसी शुरुआती दौर में अगर हम लोग बात करें, देखिए 1954 की बात करते हैं, चाइना के साथ क्या हुआ, या फिर उससे पहले की बात करें 1949 में ही जैसे ही कम्युनिस्ट चाइना बना उसे बड़ी ही जल्दी रिकॉग्नाइज कर दिया। 1950 में जब चाइना ने तिब्बत के ऊपर कब्जा किया तब इंडिया ने फिर से रिकॉग्नाइज कर दिया। इनफैक्ट 1954 में हम लोगों ने पंचशील एग्रीमेंट साइन किया चाइना के साथ। इतना ज्यादा यूफोरिया था उस समय में कि हिंदी चीनी भाई भाई का के नारे लगाए गए, राइट। तब हमें यह नहीं पता चला कि China was very aggressive, very assertive. हम लोग अच्छाई ढूंढ रहे थे चाइना में भी, लेकिन बड़ी जल्द हमारी आंखें खुली 1959 में। इसके अलावा अगर और उदाहरण दे रहे हैं मुझे तो इंडिया की जो नॉन अलाइन मूवमेंट की पॉलिसी थी, हम लोग कंटिन्यूसली नॉन अलाइनमेंट में बिलीव करते थे। 1945 के बाद पूरा जो विश्व था दो गुटों में बटा हुआ था, एक तरफ था यूएस ब्लॉक, एक तरफ था यूएसएसआर का ब्लॉक। हम लोगों ने कहा कि हम किसी की तरफ अपना रुख नहीं रखेंगे, हम न्यूट्रल रहेंगे, हम अपनी फॉरेन पॉलिसी में ऑटोनॉमी लाएंगे, we are not going to align with any group. अब इसके अलावा अगर हम लोग और भी आइडियलिस्टिक नोशन की बात करें, नैम की जो प्रिंसिपल्स थी उसमें हम लोग बात करेंगे एंटी रेशियलिज्म, यानी कि एंटी रेसिस्ट हमारा स्टैंड था, हमारा स्टैंड एंटी इंपीरियलिस्ट था, एंटी कॉलोनियलिस्ट था। और अगर हम लोग इस दौरान नेहरूवियन आइडियलिज्म की बात करें तो हम लोग थोड़ा सा एंटी वेस्टर्न एटीट्यूड रखते थे। क्यों? क्योंकि इंडिया का खुद का शोषण हुआ था, 200 साल तक India suffered colonialism, that is why we were not looking towards west. Again a very idealistic view point. लेकिन बड़ी ही जल्द इस नेहरूवियन आइडियलिज्म के जो लूपहोल्स होते हैं या फिर जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो दिखाई देने लगी, और 1959 के बाद धीरे-धीरे हमारी पॉलिसी स्ट्रेटेजिक और ज्यादा रियलिस्ट बनी। इसके बारे में बात करते हैं। लेकिन आप मुझे अभी आर्ग्यू कर सकते हो सर ये नॉन अलाइन मूवमेंट तो था 1960 के दशकों में आया, लेकिन इसीलिए मैंने कहा कि नेहरूवियन आइडियलिज्म पिन पॉइंट नहीं कर सकते कि किस साल में आए, बट इन जनरल मैंने इस फेज में डिवाइड किया ताकि आप इसको समझें। चलिए हम लोगों ने यह जाना कि 1959 से धीरे-धीरे रियलिज्म आने लगा इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में। अब ये रियलिज्म होता क्या है? अब देखिए रियलिज्म का रूट वर्ड क्या है? आर ई ए एल, यानी कि रियल। अब यहां पे हम लोग देखते हैं Real people, real countries, what is their behaviour. We do not look for idealism. हम लोग परफेक्शन नहीं ढूंढते हैं इन इंटरनेशनल रिलेशंस। अगर रियलिज्म की कोर कॉन्सेप्ट पूछें, अगर एक शब्द में मुझे रियलिज्म को डिफाइन करना है तो मैं उसको डिफाइन करूंगा नेशनल इंटरेस्ट के तहत, यानी कि everything revolves around national interest. National interest के नीचे आ जाएंगे हमारे ethics, morality, international law etcetera, सब कुछ। They are subservient to national interest. इस आइडियलिज्म में हम लोग बिलीव करते थे एथिक्स में, मॉरल्स में, प्रिंसिपल्स में, इंटरनेशनल लॉ में, लेकिन रियलिज्म के under we believe in only one concept of national interest. इसीलिए रियलिस्ट पर्सपेक्टिव क्या कहता है? There are no permanent friends, there are no permanent enemies in international politics, there are only permanent interest, that is the national interest. देखिए, अब ये 1959 से लेकर शुरू हुआ, ऑल्दो फिर से अगर मुझे पिन पॉइंट करना है तो मैं इन जनरल कहूंगा 1959 से लेकर 1991 तक हमारी काफी रियलिस्ट पॉलिसी रही है, राइट। अब यहां पे अगर उदाहरण के तौर पे देना है तो 1959 में ऐसा क्या हुआ कि जवाहरलाल नेहरू ने भी अपना आइडियलिज्म छोड़ दिया और धीरे-धीरे रियलिस्ट पॉलिसी फॉलो की। 1959 में हम लोग एग्जाम्पल दे सकते हैं दलाई लामा के इंसिडेंट का। हम लोगों ने दलाई लामा को रिफ्यूज दिया। हमारी ऑलरेडी फ्रेंडशिप की ट्रीटी है चाइना के साथ, जहां पे नॉन इंटरवेंशन की हम लोग बातें करते हैं, लेकिन हम लोगों ने दलाई लामा को शरण दिया यहाँ पे इन 1959। उसके बाद अगर मैं नेहरूवियन एरा में ही बताऊं कि क्या हमारी रियलिस्ट पॉलिसी थी, 1961 में गोवा को इंडिया ने वापस ले लिया पोर्चुगल से। कैसे? By use of army. अब यहां पे भी आप देख सकते हो very very realist stance. In fact China के साथ जब युद्ध हुआ 1962 में, तब भी नेहरूवियन जो पॉलिसी थी, फॉरवर्ड पॉलिसी जो थी, right, pushing forward policy, that is nothing but a realist policy where you are simply trying to intimidate the enemy. Nehru को ये नहीं लगा था कि फॉरवर्ड पॉलिसी की वजह से चाइना अटैक करेगा, that was a miscalculation, but that is also a strategically very very realist step. लेकिन अगर हम लोग स्ट्रेटेजिक रियलिज्म की बात करें, इसको जेनिथ पे ले गई इंदिरा गांधी। ऑल्दो इसकी शुरुआत जरूर की नेहरू ने, इसको डेवलप किया शास्त्री ने, स्पेशली फॉरेन पॉलिसी के डिस्कोर्स में। अब ये कैसे, देखिए शास्त्री की अगर आप बातें करेंगे, सबसे पहले तो शास्त्री ने पीएमओ को, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को बहुत ज्यादा स्ट्रांग किया, और लाल बहादुर शास्त्री के टेन्योर में ही अगर हम लोग बात करें, इंडिया ने यूनाइटेड स्टेट्स को क्रिटिसाइज किया। Lal Bahadur Shastri unequivocally he criticise the US foreign policy with respect to Vietnam. उन्होंने कहा कि यूएस जो वियतनाम में कर रहा है वो गलत है। उसके बाद हम लोगों ने परिणाम जरूर देखे थे, पीएल फोर एटी प्रोग्राम, इंडिया में फूड क्राइसिस जरूर हुआ, लेकिन यहां पे एक क्लियर कट स्टांस जरूर लिया इंडिया ने, दे क्रिटिसाइज यूनाइटेड स्टेट्स। अब स्ट्रेटेजिक रियलिज्म को जेनिथ पे कौन ले गया? जेनिथ पे ले गई इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी ने क्या किया? देखिए, इंदिरा गांधी की काफी रियलिस्ट पॉलिसीज थी, not just at the international level, at the domestic level also. Domestic level पे भी उन्होंने काफी आयरन हैंड से रूल किया इंडिया में। लेकिन अगर फॉरेन पॉलिसी की बात करें, क्लियरली हम लोग एग्जांपल दे सकते हैं 1971 का। 1971 में जो लिबरेशन ऑफ बांग्लादेश वॉर हुआ, वहां पे India took a clear cut stance and it got itself involved in the East Pakistan crisis. Now imagine अगर हम लोग ये रियलिस्ट स्टेप नहीं लेते during the times of Indira Gandhi, then अगर हम लोग इंडिया की बात करें तो इस तरफ आपको मिलेगा वेस्ट पाकिस्तान, इस तरफ आपको मिलेगा ईस्ट पाकिस्तान, यानी कि एक टू फ्रंट वॉर की बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी आज भी हुआ करती थी अगर 1971 में बांग्लादेश नहीं बनता तो। जिससे हम लोगों ने देखा कि it is in the national interest of India कि हम इन्वॉल्व हो और बांग्लादेश को लिबरेट करें, and we did it, which was a very very realist step. अगर हम लोग बात करें राजीव गांधी के एरा में, स्पेशली आफ्टर 1984, Rajiv Gandhi also followed a very realist policy. देखिए राजीव गांधी के टाइम में जो भी छोटा सा कार्यकाल था उनका, उस समय पे अगर हम लोग बात करें with respect to China, India became very very assertive यहाँ पे, या, यानी कि चाइना का हम लोग मुंह तोड़ जवाब uh, देने लगे। 1987 में आपको याद होगा सुमदोरंग चू इंसिडेंट। उसके बाद अगर मैं बात करूं in terms of foreign policy, Sri Lanka में जो इन्वॉल्वमेंट किया था राजीव गांधी ने Indian peace keeping force, that was also very very realist perspective to ensure that our national interest is maintained, it is protected. But although that uh, involvement in Sri Lanka, it backfired a lot, nonetheless अगर हम लोग स्टेप की बात करें, it was a very very realist step, isn't it? तो हम लोगों ने फॉलो किया 1959 से लेकर 1991 तक स्ट्रेटेजिक रियलिज्म। बट 1991 में फिर से हमारी फॉरेन पॉलिसी बदली and we moved on to economic pragmatism. अब ये इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म होता क्या है? देखिए इकोनॉमिक तो पता है, economic means we talk about money, we talk about development, we talk about GDP, इन सब चीजों के बारे में बात करते हैं। लेकिन ये प्रैग्मेटिज्म क्या होता है? प्रैग्मेटिज्म मतलब प्रैक्टिकलिटी। आप बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल बन जाते हो in terms of your approach. अब आप मुझे आर्ग्यू कर सकते हो कि सर स्ट्रेटेजिक रियलिज्म का सबसेट ही बनेगा economic pragmatism. I would completely accept it, क्योंकि यहां पे अगर हम लोग नेशनल इंटरेस्ट को डिफाइन करें, national interest in terms of economy बहुत ज्यादा एक सेंटर पॉइंट बना हमारी फॉरेन पॉलिसी। और 1991 से लेकर आज तक अगर हम लोग बात करें, even during Modi 1 and Modi 2 tenure, we do follow economic pragmatism. अब इसका उदाहरण मुझे देने की कोई ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि I I totally understand many of the viewers are aware. A classic example here would be China, क्योंकि अगर हम लोग चाइना की बात करें, 1962 से ही हमारा चाइना के साथ विवाद चल रहा है। इनफैक्ट उससे पहले ही 1962 में वॉर भी हुआ, India lost it. With China it's a classic example of economic pragmatism, यानी कि एक तरफ आपका विवाद तो बरकरार है, बाउंड्री अब तक डिमार्केट नहीं हुए, लेकिन इन टर्म्स ऑफ मनी अगर हम लोग बात करें, हम लोग बहुत ही प्रैक्टिकल बन चुके हैं। चाइना के साथ विवाद भी है, लेकिन चाइना के साथ बिजनेस भी बहुत चलता है। अब ये सब क्यों हुआ? क्योंकि 1991 में we opened up our economy, हम लोगों ने एलपीजी रिफॉर्म्स लाए, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन लाया, उसकी वजह से this pragmatism has come and even till today it stays the same.
देखिए, forget about China, talk about Pakistan. देखिए पाकिस्तान के साथ भी हमारे विवाद है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी अभी भी ट्रेड चल रहा है इंडिया पाकिस्तान का। ऑल्दो हम कह सकते हैं कि पिछले 10 सालों से trade level has gone down, but still many commodities come from Pakistan, many commodities go from India to Pakistan also. आप किसी भी देश का उदाहरण ले लीजिए, today it is purely economic pragmatism that has become a part and parcel of India's foreign policy. यानी कि हमारा जो नेशनल इंटरेस्ट है उसमें इकोनॉमी का बहुत बड़ा रोल रहा है। Mostly with all the countries. You can take example of any country. Talk about Russia, it is economic pragmatism. Talk about China, obviously is talk about US. किसी भी देश के साथ today we have become very very practical in terms of the development, in terms of economy. कुछ इस दिशा में हमारी फॉरेन पॉलिसी इवॉल्व हुई है। ऑल्दो आप मुझे आर्ग्यू कर सकते हैं, आप पॉइंट आउट कर सकते हैं कि सर टेक्निकली इंडिया के दो ही फेजेस रहे, नेहरूवियन आइडियलिज्म और स्ट्रेटेजिक रियलिज्म, एग्रीड है। लेकिन इस स्ट्रेटेजिक रियलिज्म का मैं कह सकता हूं कि एक सबसेट जरूर है इकोनॉमिक प्रैग्मेटिज्म। 1991 से लेकर इकोनॉमी का इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा हो चुका है। That is why a separate term here, economic pragmatism, for the foreign policy that is going on, especially since 1991. That is it in this part of discussion. I hope this was informative for you. Let me know your thoughts in the comment section. और अगर आपको ये पसंद आया, आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं, आपको कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो you can follow me at the ID Rahul Sai triple two. You can directly message me on Instagram. I do reply on Saturdays and Sundays. और अगर आप UPSC Civil Services Examination की तैयारी कर रहे हैं तो सुनहरा मौका है आपके पास, घर बैठे safely during these testing times of COVID-19 pandemic, you can prepare through the smart course that we have made for you. Prelims content है, Mains content है, essay, current affairs, a lot of stuff is available. बस यहाँ पे विजिट कीजिए, डेमो क्लास आप ले सकते हो हमारी वेबसाइट पर directly, and there are very easy EMI options available for you. That's it. Thank you for watching. जय हिंद।